हेले वरिवन कैसे हो आई हो भाई हमेशे कितर आप लोग गरदा उड़ा रहे हैं और आज गरदा उड़ाने के लिए जो हम लेके आए हैं भाई मोटो का जी 84 और सैमसंग M34 के बीच कर लड़ाई है यह आज देखने वाले कि अंड़े करें कांट से चैनल पर नए है तो मेरा में सौर अब हम लोग हेल्प करते आपको एक अच्छा कैमरा फोन लेने में तो आपको किसी में हम लोगों करने में सब्सक्राइब और लाइक शेयर जो भी करना है अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर कीज़ेगा वैसे तो भाई लेकिन बात करते हैं कैमरा का तो वहाँ परफॉर्म करेगा वहां आपको आगे दिखाते हैं इस एक चीज है जिसमें आपको सैमसंग बेहतर है वह है इसका बैटरी भाई इसमें 6000 इमेच का बैटरी मिल जाता है एक यह भी चीज ध्यान रखना होगा कि मोटो में आपको बॉक्स में चार्जर मिलेगा सैमसंग में नहीं तो कर प्राइमरी कैमरा का बात करेंगे दोनों मे पिक्सल का है दोनों में OIS मिल जाता है बस थोड़ा सा डिफरेंस है तो अपर्चर वगरा में F1.9 है हम लोग को G84 में और F1.8 हम लोग को M34 में तो प्राइमरी कैमरा के फोटोस में दोनों ही फोटोस बहुत अच्छा लेता है ऐसा बोल पाना कि कौन सा बेटर है थोड़ा मुश्किल है बट आपको M34 जो है थोड़ा सा कॉंट्रास्टी कलरफुल फोटो वगरा देगा और जी एटी फोड़ा नैच्रल साइड में कभी-कभी रखने का कोसिस करता है बट एक चीज और अपको में मेंशन कर देता है कि भाई जी एटी फोड जो है थोड़ा सा वाइ अच्छे तरीके से तो प्राइमरी कैमरा में तो अभी तक तो देटाइम में सैमसंग लगा लेकिन लो लाइट में थोड़ा सा सी नालग हो जाता है और यहां पर बहतर जो है कहीं कहीं पर काम जो है वो जी एटी फोर करता है किसी-किसी सिचुएशन में खाली फ्लेयर सा ज जूम जो है maximum level पर मिलता है दोनों फोन काफी ज्यादा maximum जूम पर स्टेबल फील देता है बट किसी फोन में आपको maximum जूम जूम यूजबल नहीं है अब किसी फोन में बेटर है कि 5x जादा जूम ना करो क्योंकि 10x और 8x किसी में आप लोग है तो बस टेक्ट पर सकते उसक है नहीं है कि हम लोगों ने जो बोला वही एकदब सेचिए आपके लिए मैं काम राप्राइटी रक किसी में एंग सक्ता है किसी के लिए सेल्फिज मतलब रखता है तो यह सफी नेस которую आपके लिए कौन सा फोन बहतर चोईस है त। आप जैसे एक्स्ट्रीम लॉウ लाइट म बोट ने पाता है कि अपर पर काम करता है बस आपका यहां यह इंड्यायल कर दीआ जाथ हो जाता है उस चीज़ को थोड़ा साइंडल कर दिया जाए तो बहुत बढ़िया फोटो जाएगा तो अगर अल्ट्रावाइड का बात करें तो इस जगा स्पेक्स वाइस तो बहुत बहुत बढ़ा प्लस पॉइंट होता है जिनको मैक्रोस बगरा शूट करना है तो सैमसंग में आपको 8 Megapixel का अल्ट्रावाइड मिलता है लेकिन आपको अट्रावाइड के शौट्स में देखोगे तो यहां पर भी सैमसंग जो है तोड़ा कॉंट्रास्टी कलर बूश्ट करता हूँ दिखेगा लेकिन एक्सपोजर हैं लिंग सैमसंग का कहीं जादा बहतर है कहीं नहीं अगर देखे तो शापने डिटेलिंग वगरा सब कुछ बहतर है मोटो का वाइडर भी थोड़ा से ज्यादा फील होता है पॉइंट फाइव एक्स ऐसे तो दोनों ही आता है लेकिन डाइनमिक रेंज वगरा सब कुछ सैमसंग में थोड़ा से बहतर फील हुआ औ कहीं ज्यादा बेटेलिंग आप यहां पर मैक्रों से कृकर सकते हुँ तो अजfour के क्रों ऐखा कर तो अगर सेल्फी सके बात करें तो इस जगह वी दोनों फोन काफी अच्छा काम करता हम कि अगया जो में अल्ट्रा इना मौट कूल करने का देख लो कि आपको कैसा फोटो बगरा पसंद है लो लाइट में फोड़ा से बहतर लगा जादा बहतर था सैंसंग में नॉइज लवेल थोड़ा से जादा है तो कहीं न कहीं हम बोले तो ऑल्मॉस्ट दोने फोन काफी अच्छा काम करता है इवन पोट्रेट मोड में भी दोन सब्सक्राइब करता है लेकिन भाई इस जगह पर बोलें तो फ्रेंट कैमर में थोड़ा थोड़ा मारजीन के साथ हम कह सकते कि मोटो जो है बहतर परफॉर्म करता है सैंसंग से ऐसे तो दोनी फोन में बहुत सारे फीचर्स दिये हुए हैं कैमरा खोलने कब दोनी वनेक्स म कैमरा स्विच करता है अगर जाते हो तो इस सैंसंग में स्कीन स्मूथ वगरा करने का भी कुछ-कुछ ऑप्शन अलग से दिया हुआ इसको आप नॉर्मली जो है यह बंदी रहता है तो अच्छी बात है यहां पर और भी कुछ-कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं सैंसंग में य करने का उप्शन यहां पर कुछ-कुछ फिल्टर से दोनी फोड में प्रो फोटो वीडियो मोड दे मिल जाता है लेकिन मोट में एक एडवांटेज है कि भाई हम लोग रौ प्लस जैपैक दोनों खीच सकते हैं सैंसंग में आपको रौ नहीं मिलता है लेकिन आपको प्रो वीडियो मोड का उप्शन मिल जाता है इसके लाब और भी कुछ-कुछ ऑप्सन है नाइट मोड दोना ही फोन में है लेकिन अल्ट्रावाइट पर नाइट मोड सिर्फ सैंसंग सपोर्ट करता है फूड मोड है सैंसंग में पैनरोमा है मैक्रो बगर अपले सकते हैं तीसरा दोनों वीडियो दोनों का नों का प्रांट विडियो दोनों केम्रा पेक साथ ओं करके फोटो वीडियो बगर दोनों ले सकते हो तो आप यह देखते हैं कि दोनों में से कौन सा फोन जो है वो जल्दी recording स्टार्ट करता है मतलब टैप करने के साथ recording कौन स्टार्ट करता है हम काउंट करेंगे तो आपको एक idea मिल जाएगा 12345678910 12345678910 तो हम लोग ने यह देखा कि मोटो जो है कभी-कभी ऐसा होता है कि recording जो है लेट से स्टार्ट करता है और स्टॉप भी करने के बाद एक सेकंड डिले से स्टॉप होता है तो अगर बात करेंगे वीडियो का तो भाई 4K 60fps तो किसी में नहीं है 4K 30fps हम लोग को सैमसंग मिल जात है वहां पर कुछ भी आपका काम नहीं करता है जो में सेटिंग है और बेटर इस्टिपलाइशन वगरा सब कुछ है वह आपको 1080 30fps लेगन वह सैमसंग का एक फाइदा कि आप यहां पर कैमरा स्वीच कर सकते हो रिकॉर्डिंग कर सकते हो तो यह एक बहुत बड़ा अड़ करता है मोटो बट वहां पर देखा जाएता अगर दूंग करके तो थोड़ा नॉइज लेवल जादा मतलब दिख जाता है कहीं न कहीं हम दोलेंगे सकाइक डिटेल्स पर देखके कि सैमसंग यहां पर बहतर काम किया है एक्सपोजर सिफ्टिंग में भी आप देखो कि से स्टेभिलीटी बढहिया देगा फिंब आप यहां पर यहां पर क्या डिफ्रेंस और फिलीटी में यहां पर सैमसंग यहां में बह Teen सब्सक्राइबί सब्सक्राइब वगरा नहीं मिलता है यहां पर आपको नॉर्मल मोड में इस्टेबिलिटी मिल जाएगा वैलिटी वाइज आप देखी सकतो कि मोटो में थोड़ा से बहुतर पर्फॉर्म करता है और अगर यहीं हम लोग लोग लाइट में जाएंगे तो कोई भी फोन यूजबल नहीं है यहां पर बोल सकते हैं कि भाई बेटर है कि आप लोलाइट में यूज़ करो काम चला अल्टरावाइड है देटाइम में यूज़ करने के लिए लाइट क्या लग रहा है कि आप रिकॉर्डिंग करने के टाइम फ्रेंट से रियर कैमरा में स्विच कर सिफ तो भी नाइस टॉप किये हुए तो नहीं फोन का फ्रेंट कैमरा है लो लाइट में अगर दिखा जाए तो ऊपर फैन चल रहा है तो नॉज़ कैसा आता फैन का वो भी आ आपको एडिया लग रहा हुगा कर शिफ्टिंग वाइड वैलन्स किसका कैसा क्या है अगर डिस्पले में देखके बात करें तो आमको भाई मोटो शार्प तो दिख रहा है लेकिन भाई उतमें नॉज़ लेवर काफी जादा दिख रहा है आप बताओ करके कि लो लाइट म तो मोटो में बहुत बड़ा एड्वांटेज है कि आप इसमें डूल कैप्चर मोड जो है वो यूस कर सकते हो जिसमें की फ्रेंट और रियर कैमरा दोनों एक साथ और यह आपको ब्लॉगिंग वगरा कुछ करते हो तो इसमें आपको काफी जादा हेल्प करता है और दोनों हम लोग को स्लो मोशन तो मिली जाता है क्वालिटी वाइस दोनों फोन ऑल्मोस सिमिलर चासा परफॉर्म करता है यह बोल पाना कि कौन सा बहतर है मुश्किल है बास अमसंग में सूपर स्लो मोशन मोड दिया है जो कि इससे भी जादा स्लो मोशन कर सकता है तो अगर हम से दो कि अद्रों साओं ब्रोशा यू तो आप को पता है तो बहुत आप आप यह बोल सकते कि इस एंग को काफी अच्छा फोटो काले के दे देखाhtी विडियों में कुछ जिछ अगंको काफी बहतर काम करता है यहींत पर बहतर काम कर जाता है आब आप प्रामीरी केमरा में आपके इसाब से क्या लगता है कौन सा फून गड़ता है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए-बाए